मैथ ट्रिक के इस पार्ट में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम सिंप्लीफिकेशन के एक बहुत ही मुश्किल क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, वो भी ट्रिप के हेल्प से। जैसा कि आपके स्क्रीन पे एक क्वेश्चन दिख रहा होगा, आपसे पूछ रहा है इस एक्सप्रेशन का वैल्यू, एक्सप्रेशन यानी कि ये जो आपका एल्जेब्रिक दिख रहा है x to the power five minus eight x cube minus sixteen x square minus seventeen x plus one, आपको इसका वैल्यू पूछ रहा है। कब पूछ रहा है? जब एक्स इक्वल टू क्या हो, जब आपका एक्स इक्वल टू क्या हो तो नाइन। तो हम इसे निकालेंगे कैसे? तो इसको निकालने का हमारा सबसे आसान तरीका क्या है, अगर आप इसे टोटली आप वैल्यू पुट करके निकालना शुरू करो तो ये आपका काफ़ी लॉन्ग जाने वाला है। तो हम देखेंगे कि हम इसे विदाउट वैल्यू पुटिंग हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसके लिए हम इसके tricks. इसमें हमें करना कुछ भी नहीं है। सबसे पहले हमें देख रहे हैं एक पे x to the power five है, एक एक्स क्यूब है, एक एक्स स्क्वायर है, एक सेवन एक्स प्लस वन। हमें इन सारे में से किसी चीज़ को भी नहीं देखना है कि कुछ दिया हुआ भी है, बस जो सबसे लास्ट में बचा है, जो कि आपका x के साथ जो भी वैल्यूज़ है उसे हम छोड़ देना है। जो x के साथ नहीं है, नॉन वेरिएबल जो आपका वैल्यू है उसे हमें अलग लिख लेना है। हमारा नॉन वेरिएबल वैल्यू क्या है, वन। अब हमें वन जो है वन को साइड में रख लेना है, उसके बाद सारे ऑप्शंस को चेक करने हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन है जिसके जिसको कि हम नाइन से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमेनिंग क्या बचा है, वन बचा है। तो इसको आपको नाइन से कैसे डिवाइड करना है, इसके आपके बहुत सारे मेथड आपको पता होंगे। एक तो आप सारे को नाइन से डिवाइड करके देख सकते हो तो वो आपका काफ़ी लॉन्ग मेथड है। दूसरे कि आप इसमें सम करके देख लो कि किसका सम नाइन से डिविजिबल हो। तीसरा आपका मेथड क्या है, हम क्या करेंगे, हमारा फाइव वन एट फाइव टू, तो हम नाइन नाइन का जोड़ा बनाएंगे। किस तरह से, वन एट आपका नाइन का जोड़ा, इसे हमने कैंसिल कर दिया। अब हम देखें तो फाइव एंड फाइव टेन होता है, टेन में हमारा वन बच गया, तो हमारे पास बचा क्या थ्री, यहाँ पे हमारा रिमाइंडर थ्री बच रहा है। अब ऑप्शन नंबर बी में देखा तो वन एट तो कैंसिल हो गया, नाइन भी कैंसिल हो गया, और इसमें हम देखें तो फाइव फाइव टेन होता है, यानी कि रिमाइंडर बचा वन। अब यानी कि हमारा आंसर कौन सा होगा, तो बी। अब हम बाकी सारे ऑप्शंस को भी चेक कर लेते हैं, कौन सा ऐसा है जो जिसमें कि रिमाइंडर वन और किसी में आ सकता है कि नहीं, तब हमें पता चलेगा कि हमारा आंसर सही है कि नहीं। अब हम देखते हैं ऑप्शन नंबर सी दे रखा है five one eight four nine, one eight तो नाइन हो गया, नाइन भी नाइन हो गया, फाइव फोर भी नाइन होता है, यानी इसमें हमारा रिमाइंडर ज़ीरो हो गया। उसी तरह से वन एट नाइन, ये भी नाइन, हमारा यहाँ पे रिमाइंडर कितना बचा तो एट, यानी कि कौन सा हमारा ऐसा ऑप्शन है जिसे कि हम डिवाइड करते हैं नाइन से तो हमारा रिमाइंडर बचता है वन, तो ऑप्शन नंबर बी। तो हमारा इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी। अगर आपके दो ऑप्शंस होते हैं जिसमें कि हमारा रिमाइंडर वन आ जाता तो हम इसे वैल्यू पुट करके ही सॉल्व करने पड़ते, बट आपके एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन देते नहीं हैं। अब हम देखते हैं कि इसे हम इसमें जो हमने आपको ट्रिक बताया कि सबसे लास्ट का जो हमारा बचा है सिर्फ उसी को हमें लेना है, ये हम कहाँ से लाए इसके लिए भी हम आपको दिखाते हैं कि ये हम लाए कहाँ से। तो हम सारे पे नाइन वैल्यू पुट करके देखते हैं, तो nine to the power five minus eight into nine to the power cube minus sixteen into nine का square minus seven into nine plus one. अब हमें क्या करना है, सारे में नाइन से डिवाइड करना है। तो इसमें हमने नाइन से डिवाइड किया तो हमारा यहाँ पे रिमाइंडर ज़ीरो, इसमें भी नाइन से डिवाइड किया तो रिमाइंडर ज़ीरो, इसमें भी नाइन से डिवाइड किया तो रिमाइंडर ज़ीरो, इसमें नाइन से डिवाइड किया तो रिमाइंडर ज़ीरो, तो हमारा बच क्या गया वन। तो सारे को फिर हम ऐड करें, सारे रिमाइंडर्स को हमने ऐड किया तो हमारे पास बचा क्या, तो वन। तो जो हमारा यहाँ पे बच जाता है, हम सारे ऑप्शंस में देखेंगे कि कौन, कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसका कि रिमाइंडर वन है। तो ऑप्शन नंबर बी का रिमाइंडर वन आ रहा था नाइन से डिवाइड करने पर, तो हमारा यही आंसर हो गया। अगर हम इसे टोटली वैल्यू पुटिंग करके बनाए तो ये हमारा काफ़ी लॉन्ग जाना पड़ेगा, because nine to the power five, nine का स्क्वायर नाइन का क्यूब तक तो हमें पता होता है, but nine to the power five निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो हम इसे बनाएंगे कौन से ट्रिक से, तो इस ट्रिक से। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा ये ट्रिक पसंद आया होगा तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। Then bye and take care.